मूवी का स्टार्ट एक डॉल से होता है, जिसको नाइटमेयर्स आ रहे होते हैं कि उसने एक छोटी बच्ची के पेरेंट्स को मर्डर कर दिया है। ये डॉल इंग्लैंड में वेंट्रिकुलिस्ट डमी बनी बहुत ही अब्यूसिव और एम्बेरसमेंट वाली लाइफ गुजार रही होती है। ग्लास्टनबरी में इंटरनेशनल वेंट्रिकुलिस्ट कंपटीशन में परफॉर्म करने के बाद ये विश करती है कि इसे इसकी फैमिली मिल जाए, जिसके बाद ये डॉल टीवी पर जेनिफर टिली की new horror film Chucky goes psycho का प्रीव्यू देखती है, जिसमें वो chucky और टिफनी की रीबिल्ड डॉल्स देखती है, जो कि उनके बचे हुए रिमेन से बनाई गई है। ये डॉल रियलाइज करती है कि ये उनका सन है। तभी इस डॉल का ऑनर रूम में आता है, जो इसे अब्यूज करना शुरू हो जाता है। जिस माउस से वो उसे टॉर्चर कर रहा था, वही माउस उसके ऑनर को बाइट कर लेता है। इस बात का फ़ायदा उठा के वो डॉल भाग निकलती है, जिसके बाद वो एक टीसीएस की मदद से अपने पेरेंट्स से मिलने हॉलीवुड पहुँचती है। बॉक्स से बाहर निकलने पर डॉल खुद को chucky गो साइको मूवी के प्रॉप रूम में पाता है, जहां chucky और टिफनी की डॉल्स भी होती हैं। डॉल हार्ट ऑफ डम्बला एक वुडो एमुलेट यूज करते हुए chucky और टिफनी को वापस ज़िंदा कर लेता है। टिफनी अपने बेटे को देख के बहुत खुश होती है, जबकि chucky बेहोश हो जाता है। उसी दौरान एक पपेटियर रूम में एंटर होता है, जो टिफनी को पकड़कर उसके पार्ट्स अलग करना शुरू हो जाता है। जब वो उसकी बैग खोलता है तो अंदर ओरिजिनल ब्लड होता है। chucky और टिफनी उसे संभलने का टाइम ही नहीं देते और पियानो वायर यूज़ करते हुए बेदर्दी से उसका सर बॉडी से अलग कर देते हैं। इसके बाद वो दोनों अपने सन को ग्लेन नाम देते हैं। सीन्स चेंज होते हैं और जेनिफर प्रॉप रूम में आती है। पहले तो वो पपेटियर की डेड बॉडी को एक डमी समझती है, मगर फिर उसे रियलाइज़ होता है कि ये एक डेड बॉडी है, जिसके बाद वो फौरन पुलिस को कॉल करती है। इस सब के बाद जब जेनिफर मीडिया से बचते हुए अपनी कार में बैठती है तो ग्लेन, chucky और टिफनी भी उसकी गाड़ी में बैठ जाते हैं। रात सोने से पहले ग्लेन chucky और टिफनी से पूछता है कि आखिर वो लोगों को मारते क्यों हैं, क्योंकि उसको लगता है कि वायलेंस गलत चीज है। chucky कहता है कि ये चीज इन्हें रिलैक्स करने में हेल्प करती है, जबकि टिफनी रिस्पॉन्सिबल पेरेंट होने का सबूत देते हुए ग्लेन से एग्री करती है और chucky को फोर्स करती है कि वो किलिंग छोड़ दे। chucky इस टॉपिक को खत्म करने के लिए प्रॉमिस कर देता है, मगर हम देखते हैं कि वो अपनी बैक पर फिंगर क्रॉस कर लेता है। सीन्स जेनिफर पे शिफ्ट होते हैं, जिसने रेडमैन की डायरेक्टोरियल डेब्यू में वर्जिन मैरी का रोल हासिल करने के लिए रेडमैन को घर पे इनवाइट किया होता है, ताकि वो उसे इस रोल के लिए कन्विंस कर सके। ये सब देखते हुए chucky और टिफनी भी डिसाइड करते हैं कि वो अपनी सोल्स जेनिफर और रेडमैन में ट्रांसफ़र कर देंगे। जब रेडमैन और जेनिफर रोमांस कर रहे होते हैं तो एक मीडिया फोटोग्राफर उनकी पिक्चर्स लेना शुरू हो जाता है। वहीं दूसरी तरफ टिफनी रेडमैन को बेहोश कर देती है, जो देखकर जेनिफर बहुत डर जाती है और भागने की कोशिश करती है, मगर टिफनी उसे भी बेहोश कर देती है। फोटोग्राफर ये सब कैप्चर कर रहा होता है। chucky और टिफनी रेडमैन और जेनिफर को रूम में ले जाते हैं, जहां टिफनी एक टर्की ब्लास्टर यूज करते हुए जेनिफर के अंदर chucky का सीरम इंसेमिनेट कर देती है। chucky फोटोग्राफर को देख लेता है और ग्लेन को लिए उसके पीछे निकलता है। उस फोटोग्राफर के घर पहुंचकर chucky पहले उसे अच्छी से डराता है, फिर उसे मारने ही वाला होता है, तभी अचानक फोटोग्राफर एक स्टैंड से जा टकराता है, जिस पर पड़ा एसिड उस फोटोग्राफर पे गिर जाता है और उसकी डेथ हो जाती है। chucky ग्लेन और उस फोटोग्राफर के साथ पिक्चर लेता है और ग्लेन से प्रॉमिस कर लेता है कि वो अपनी मदर को इस सब के बारे में नहीं बताएगा। नेक्स्ट डे जब रेडमैन और जेनिफर होश में आते हैं तो उन्हें कुछ याद नहीं होता, जिसके बाद वो दोनों अपने अपने रास्ते निकल जाती हैं। मगर कुछ ही टाइम बाद जेनिफर को रियलाइज होता है कि वो प्रेग्नेंट है। जब वो रेडमैन को कन्फ्रंट करती है तो रेडमैन इस बात से साफ इनकार कर देता है कि वो उसका बेबी है, जिसके बाद वो जेनिफर से ये भी कहता है कि अगर वो प्रेग्नेंट है तो वो उसे उसकी मूवी में नहीं लेगा। जेनिफर एक कॉल अटेंड करने चली जाती है। टिफनी ये सब सुन रही होती है और रेडमैन की रिजेक्शन उसे बहुत गुस्सा दिला देती है और टिफनी रेडमैन को एविसरेट करती है, जिसके बाद इवेंचुअली उसकी डेथ हो जाती है। ये सब करते ग्लेन टिफनी को देख लेता है। टिफनी भी chucky की तरफ ग्लेन से प्रॉमिस कर लेती है कि वो chucky को कुछ ना बताए। नेक्स्ट मॉर्निंग जब जेनिफर सो के उठती है तो वो खुद को नाइन मंथ प्रेग्नेंट पाती है एक बेली के साथ। ये सब इतना जल्दी वुडू मैजिक की वजह से हो रहा होता है। जेनिफर को समझ नहीं आता और वो पैनिक करना शुरू हो जाती है, जिसके बाद वो अपने असिस्टेंट जॉन को कॉल करती है। chucky जेनिफर पे अटैक करके उससे बेड पे टाई कर देता है। जब जेनिफर शोर करती है तो उसके मुंह में डालने के लिए chucky अपनी पॉकेट से क्लोथ निकाल रहा होता है। तभी उस फोटोग्राफर के साथ ली गई पिक्चर नीचे गिर जाती है, जिसे देख के टिफनी chucky पर बहुत गुस्सा होती है। गुस्से में आकर जब chucky क्लोसेट पे हाथ मारता है तो अंदर से रेडमैन की बॉडी निकल आती है, जिससे ये क्लियर हो जाता है कि chucky और टिफनी दोनों ही अपना प्रॉमिस नहीं पूरा कर सके हैं। मगर अब मसले की बात यह है कि रेडमैन डेड है और उन्हें chucky की सोल ट्रांसफर करने के लिए एक और बॉडी की जरूरत है। यही वजह होती है कि वो जेनिफर के ड्राइवर को कॉल करते हैं, जो जेनिफर के प्यार में पागल होता है मगर आज तक उसे बोल नहीं सकता होता। टिफनी जेनिफर की आवाज निकाल कर उसे घर बुलाती है, जिसके बाद वो उससे भी जेनिफर के साथ बेड पे टाई कर देते हैं। सीन्स जॉन पे शिफ्ट होते हैं, जो जेनिफर के लिए परेशान होती है, इसलिए उसे मिलने घर आ जाती है। जब वो देखती है कि कोई दरवाजा नहीं खोल रहा तो डोर मैट के नीचे रखी की से वो डोर ओपन करके अंदर चली जाती है। जब वो जेनिफर के रूम में एंटर करती है तो जेनिफर और उसके ड्राइवर को टाई अप देख के कुछ समझ नहीं पाती। इससे पहले कि जेनिफर उसे वार्न करती, chucky नाइफ पकड़े उसे मारने आ जाता है। मगर chucky से पहले ही टिफनी आगे बढ़ के हेयर स्प्रे और कैंडल का यूज करते जॉन को आग लगा देती है। तभी हम पे रिवील होता है कि जॉन को मारने वाली टिफनी नहीं बल्कि ग्लेन है, जो ग्लेंडा बने सेम टिफनी के आउटफिट में जॉन को मर्डर करता है। ये देखकर टिफनी बहुत परेशान हो जाती है और ग्लेंडा को स्लैप करके वापस ग्लेन वर्जन में लाती है। इसके फौरन बाद हम देखते हैं कि जेनिफर ट्विंस को बर्थ देती है। अब जब chucky सोल्स ट्रांसफर करने लगता है तो उसे रियलाइज होता है कि वो गलत कर रहा है। chucky कहता है कि उसे खुद को बदलने की जरूरत है, वो एक फेमस किलर डॉल है और उसे अपना यही वर्जन पसंद है। मगर टिफनी उसकी इस बात से एग्री नहीं करती है, जिस पर chucky जेनिफर को मारने के लिए नाइफ उसकी तरफ फेंकता है ताकि टिफनी अपनी सोल उसमें ट्रांसफर ना कर सके। मगर जेनिफर के आगे उसका ड्राइवर आ जाता है और उसकी डेथ हो जाती है। पुलिस वहां पहुंच जाती है, जिसकी वजह से टिफनी ग्लैन को लेके वहां से चली जाती है और chucky भी गायब हो जाता है। सीन्स शिफ्ट होते हैं जहां हम देखते हैं कि जेनिफर हॉस्पिटल में है और अपने बच्चों से मिलने की रिक्वेस्ट कर रही है। तभी वहां टिफनी और ग्लेन आते हैं। टिफनी मैजिक करके सोल जेनिफर में ट्रांसफर कर ही रही होती है कि वहां chucky आ जाता है, जो टिफनी की हेड में एक्स मार के उसे मार देता है। ये देखकर ग्लेन गुस्से में आ जाता है और chucky पे अटैक कर देता है। जेनिफर एक्स ग्लेन की तरफ फेंकती है और ग्लेन उस एक्स की मदद से chucky के सब बॉडी पार्ट्स अलग अलग करके उसे मार देता है, जिसके बाद ग्लेन को इमोशनल ब्रेकडाउन होता है और जेनिफर उसे संभालती है। सीन्स पांच साल बाद पे शिफ्ट होते हैं, जहां हम देखते हैं कि जेनिफर के ट्विंस की बर्थडे पार्टी चल रही है। ट्विंस की नानी जॉब से क्विट करती है, जिस पर जेनिफर टिफनी की डॉल से उसकी बैक पर अटैक करती है और वो मर जाती है। यही मोमेंट होती है जहां हम पे रिवील होता है कि टिफनी की डेथ नहीं हुई थी, बल्कि उससे पहले ही उसने अपने स्पेल कंप्लीट करके अपनी सोल को जेनिफर में ट्रांसफर कर लिया था और अब वो जेनिफर बन के फाइनली एक सुपरस्टार की लाइफ गुजार रही है। लास्ट सीन्स में हम देखते हैं कि टिफनी ग्लेन को एक गिफ्ट देती है जो कि किसी स्ट्रेंजर की तरफ से होता है। जब ग्लेन उसे अनबॉक्स करता है तो उसमें chucky का हैंड होता है जो उसे पकड़ लेता है और यही मूवी एंड हो जाती है। इन लास्ट सीन से हमें रियलाइज होता है कि टिफनी को मारना तो मुश्किल है, मगर chucky को मारना इम्पॉसिबल है। उसके बॉडी के इतने पार्ट्स करने के बाद भी वो जिंदा ही है और अपनी डेथ का बदला लेने वापस आ गया है। अब Next part curse of Chucky का स्टार्ट एक बहुत ही पुराने से घर से होता है, जहां एक मेल आती है जिसे पैराप्लेजिक निका पियर्स रिसीव करती है। निका उस घर में अपनी मदर सारा के साथ अकेली रहती है। पार्सल में chucky होता है जो उन्हें समझ नहीं आता कि किसने भेजा है, इसलिए वो उसे डस्टबिन में फेंक देती हैं। रात को अचानक निका को अपनी मदर की स्क्रीमिंग की आवाज आती है। वहां पहुंचने पर वो देखती है कि किसी ने उसकी मदर को सीजर से बहुत बुरी तरह स्टैब किया है, जिस वजह से सारा की डेथ हो जाती है और उसकी डेथ को सुसाइड का नाम दे दिया जाता है। साथ ही हम chucky को पास एक चेयर पे बैठे देखते हैं, जिससे हम अंदाजा लगा सकते हैं कि सारा को उसी ने इंजर किया होगा। नेक्स्ट डे निका को उसकी सिस्टर बार्ब विजिट करने आती है, जिसके साथ उसका हस्बैंड इयन और बेटी एलिस होती है। एलिस की नैनी जिल और एक फादर फ्रैंक भी होते हैं। एलिस को वॉशरूम में chucky मिलता है जो उसे बहुत पसंद आता है और वो उसे अपने पास रख लेती है। रात एलिस और निका सबके लिए डिनर बनाती हैं, जिनमें से एक प्लेट में chucky रैट पॉइजन ऐड कर देता है जो फादर फ्रैंक खा लेते हैं। जब वो वापस घर जा रहे होते हैं तो रास्ते में उनका एक्सीडेंट हो जाता है। एक्सीडेंट इतना बुरा होता है कि उनका सर ही बॉडी से अलग हो जाता है। निका को chucky पे शक होना शुरू हो जाता है, इसलिए वो कोरियर कंपनी में कॉल करती है, मगर नेटवर्क ना होने की वजह से वो बात नहीं कर पाती है। टीवी लाउंज में आकर निका chucky को सोफा पे देखती है और उसे एलिस को देने के लिए लिफ्ट में जाती है। तभी अचानक ब्लैकआउट हो जाता है और लिफ्ट रुक जाती है। chucky एक नाइफ से निका को हर्ट करता है। लिफ्ट से बाहर आने पर निका chucky एलिस को देती है। तभी बार्ब निका की नी पर वुंड देखती है जो chucky ने दिया होता है, मगर डिसेबिलिटी की वजह से निका को उस इंजरी का पता नहीं चलता है। इस सब के बाद निका का chucky पे और शक हो जाता है और वो इंटरनेट पे chucky के बारे में सर्च करती है, जहां कुछ आर्टिकल्स में उसे इस डॉल से रिलेटेड मर्डर्स की इंफॉर्मेशन मिलती है। साथ ही ये पता चलता है कि इस डॉल में सीरियल किलर चार्ल्स ली रे की सोल है। निका उसकी पिक्चर देख के काफी शॉक हो जाती है क्योंकि उसने चार्ल्स को अपनी मदर की वीडियोस में देखा था। सीन्स एलिस की नैनी जिल पे शिफ्ट होती हैं, जहां chucky आकर उस पे अटैक कर देता है। chucky जिल के पास पड़ी वाटर बकेट को गिरा देता है, जिससे शॉर्ट सर्किट हो जाता है और जिल की डेथ हो जाती है। साथ ही सारे घर की लाइट भी चली जाती है। बार्ब एलिस को ढूंढती हुई एटिक में जाती है, जहां उसे chucky मिलता है। बार्ब chucky के फेस पे कुछ फील करती है, उसे साफ करते हुए अचानक chucky की स्किन उतरने लगती है और नीचे chucky का ओरिजिनल फेस आता है जो स्टिचेस से भरा होता है और हद से ज्यादा डरावना होता है। इसके फौरन बाद chucky अपनी ट्रू सेल्फ बार्ब के आगे रिवील कर देता है। chucky बस इतना ही बोलता है कि तुम्हारी आंखें तुम्हारी मदर की तरह है। फिर वो साथ ही बार्ब की आई में नाइफ स्टैब कर देता है। निका बार्ब की स्क्रीम सुन के लिफ्ट से ऊपर जाने लगती है, मगर लाइट ना होने की वजह से उसे स्टेयर्स से क्रॉल करते हुए जाना पड़ता है। तभी अचानक स्टेयर्स में बार्ब की आई और फिर बॉडी आके गिरती है, जिसके पीछे पीछे chucky आ रहा होता है। ये देखकर निका बहुत पैनिक कर जाती है और जल्दी से व्हील चेयर लिए अपने ब्रदर इन लॉ की तरफ भागती है। इयन निका को गैराज में छोड़ के एलिस को ढूंढने जाता है। निका को अकेला देखकर chucky वहां आता है और कार स्टार्ट कर देता है, जिसकी स्मोक से निका को सांस लेने में प्रॉब्लम होना शुरू हो जाती है। तभी निका सामने पड़े एक्स को उठा के chucky पे अटैक कर देती है। chucky को तो कुछ नहीं होता, मगर इयन वहां आ जाता है और निका के हाथ में एक्स देखकर उस पे शक करने लगता है। निका उसे समझाने की कोशिश कर ही रही होती है कि ये सब chucky कर रहा है। इयन उस पे यकीन नहीं करता, जिस वजह से निका को पैनिक अटैक आता है और वो बेहोश हो जाती है। होश में आने पर वो खुद को टाइड अप पाती है। दूसरी तरफ इयन इस मिस्ट्री को सॉल्व करने के लिए chucky में लगाया हुआ कैमरा निकालता है। इयन ने ये कैमरा बार्ब पे नजर रखने के लिए लगाया था, क्योंकि उसे शक था कि बार्ब का चिल के साथ अफेयर चल रहा है। इयन फुटेज में देखता है कि एलिस क्लोजेट में लॉक्ड है और chucky सच में एक लिविंग डॉल है। इयन को सच तो पता चल जाता है, मगर तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। chucky वहां पहुंच जाता है और निका की व्हील चेयर को पुश करते हुए इयन को जमीन पे गिरा देता है, जिसके बाद वो एक्स यूज करते हुए इयन के फेस पे अटैक करता है और इयन को भी मार देता है। इसके बाद chucky निका की तरफ बढ़ता है। जब वो निका पे अटैक करता है तो निका अपनी लेग्स आगे करके खुद को प्रोटेक्ट करती है। अब जैसा कि हम जानते हैं कि निका अपनी डिसेबिलिटी की वजह से लेग्स पे कोई पेन फील नहीं करती है, इस बात का फायदा उठाते हुए वो एक्स को अपनी लेग्स से निकालती है और chucky का सर बॉडी से अलग कर देती है, जिसके बाद उसे लगता है कि उसकी जान बच गई है। निका अपने वुंड पे क्लोथ बांध रही होती है कि पीछे से chucky फिर उठ खड़ा होता है और अपना सर बॉडी के साथ अटैच करता है, जिसके बाद वो निका को उसकी व्हील चेयर के साथ ही ग्राउंड फ्लोर पे फेंक देता है। निका के पूछने पर chucky फ्लैशबैक में जाकर निका को स्टोरी सुनाता है। chucky बताता है कि चार्ल्स उनका फैमिली फ्रेंड था और उसकी मदर सारा को प्यार करता था। चार्ल्स ने निका के फादर को किल करके सारा को किडनैप कर लिया जब वो निका के साथ प्रेग्नेंट थी, मगर सारा ने उसे बिट्रे कर दिया, जिस पर गुस्सा होकर चार्ल्स ने उसे स्टमक में स्टैब किया था। यही वजह है कि निका इस डिसेबिलिटी के साथ बॉर्न हुई थी। सारा ने किसी तरह पुलिस को इन्फॉर्म कर दिया था। पुलिस के अराइवल पे चार्ल्स वहां से भागकर एक टॉय स्टोर में छुप जाता है, मगर एक पुलिस ऑफिसर उसे शूट कर देता है। अब चार्ल्स रियल लाइफ में तो मर चुका है, लेकिन इससे पहले वो अपनी सोल एक डॉल में ट्रांसफर कर देता है, जो अब chucky के नाम से जाना जाता है। अब chucky बने उन सब लोगों से बदला ले रहा है जिन्होंने उसे बिट्रे किया था। उनमें सारा और उसकी फैमिली भी आती है।
निका chucky को टॉन्ट करती है कि उसका रियल एनिमी तो अभी जिंदा है, जिस पर chucky को गुस्सा आ जाता है। उसी दौरान निका खुद को लिफ्ट में लॉक कर देती है। chucky निका के हाथ पे नाइफ से अटैक करता है। निका नाइफ उससे लेकर उसको अंदर तक स्टैब करती है, मगर फिर भी उस पर कोई असर नहीं होता। इसी दौरान पुलिस ऑफिसर फादर फ्रैंक की डेथ की इन्वेस्टिगेशन करने वहां पहुंच जाते हैं, क्योंकि उन्हें पता चला होता है कि एक्सीडेंट से पहले उन्होंने सारा टाइम यहीं गुजारा था। ऑफिसर निका की स्क्रीम सुन के घर के अंदर जाते हैं, जहां वो बार्ब की डेड बॉडी देखते हैं और निका के हाथ में नाइफ भी। chucky लाइफलेसली एक चेयर पे बैठा ये सब देख रहा होता है। अब ऐसा सिनेरियो देख के कोई भी निका पे ही शक करेगा, इसलिए ऑफिसर को भी यही लगता है कि ये सब करने वाली निका है। हर वेपन पे फिंगरप्रिंट्स भी निका के ही शो हो रहे होते हैं। यही वजह है कि निका को इस सब के लिए रिस्पॉन्सिबल समझते हुए क्रिमिनल मेंटल असाइलम में डाल दिया जाता है। जाते जाते भी निका chucky को टॉन्ट करती जाती है कि उसका रियल एनिमी अभी भी जिंदा है। सीन्स पुलिस ऑफिसर पे जाते हैं, जो chucky को एक बैग में डाले कार में ले जाता है, जहां टिफनी उस पे अटैक करके उसे मार देती है और chucky को बैग से निकाल के पूछती है कि अब उनका नेक्स्ट टारगेट कौन है। लास्ट सीन्स में हम देखते हैं कि एलिस अब अपनी ग्रैंड मदर के साथ रह रही है। जब वो स्कूल से वापस आती है तो chucky को वहां देखती है, जहां chucky फेमस वुडू स्पेल करते हुए अपनी सोल एलिस में ट्रांसफर करना शुरू हो जाता है। मगर तभी एलिस की ग्रैंड मदर, जिन्हें chucky से जख्मी किया होता है, chucky पे अटैक कर देती है और यही मूवी एंड हो जाती है।